चलिए आज बनाते हैं चटपटा मज़ेदार कुरकुरा lachha paratha. हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप? आज हम आपके साथ एक ऐसे ब्रेकफास्ट की रेसिपी शेयर कर रहे हैं जिसे आप सिर्फ पाँच मिनट में बना सकते हैं। आप इसे बच्चों को लंच बॉक्स में भी बनाकर दे सकते हैं। जब भी रोटी सब्जी बनाने का मन ना हो तो आप एक बार इसे बनाकर ज़रूर ट्राई करिएगा। आपके घर में सभी को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। तो इसे बनाएंगे हम गेहूं के आटे से। तो एक कप गेहूं का आटा लिया है, इसी में एक चम्मच हम बारीक वाली सूजी डाल देंगे, चौथाई चम्मच इसमें अजवाइन और थोड़ा सा इसमें नमक डाल देंगे। साथ में एक चम्मच तेल डालेंगे। सरसों का तेल छोड़कर कोई भी तेल आप इसमें डाल सकते हैं। सभी चीज़ों को अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं और अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसका एक सॉफ्ट डो तैयार करेंगे। तो फ्रेंड्स, आज ये पराठा हम गेहूं के आटे से बना रहे हैं। आप चाहे तो इसमें आधा कप गेहूं का आटा और आधा कप मैदा मिला सकते हैं या पूरी तरह से इसे मैदे से भी बना सकते हैं, पर हाँ, आज हम इसे गेहूं के आटे से बना रहे हैं जिससे ये हेल्थी रहेगा। तो चलिए फटाफट से इसका हम पहले डो तैयार कर लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, डो लगकर तैयार हो गया और इसे हमने सॉफ्ट ही रखा है। तो पाँच मिनट के लिए इसे हम रेस्ट पर रख देते हैं। तब तक एक बाउल में हम दस से बारह लहसुन की कलियाँ, जिसे हमने बिल्कुल बारीक चॉप किया है, आप ग्रेटर से ग्रेट करके भी ले सकते हैं। एक चम्मच भरकर हम मक्खन लेंगे। मक्खन को हमने रूम टेम्परेचर पर रख दिया था। अब इसमें आधी चम्मच चाट मसाला, चौथाई चम्मच से भी कम गरम मसाला और चौथाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर डालेंगे और साथ में ढेर सारा कटा हुआ हरा धनिया डाल देते हैं। सभी चीज़ों को मक्खन में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर मक्खन डाला है। मक्खन में नमक होता है तो इसलिए यहाँ पर हमने नमक नहीं डाला है। आप मक्खन की जगह घी का भी यूज़ कर सकते हैं, पर घी थोड़ा सा जमा हुआ लीजिएगा और अगर आप घी से पराठे बनाए ना तो इसमें थोड़ा सा नमक ज़रूर डालिएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, एक चटपटा सा मसाला बनकर तैयार हो गया है। और इधर हमारे डो को रखे भी पाँच मिनट हो गए हैं और ये डो ना थोड़ा सा सख्त हो गया है क्योंकि सूजी डाली थी ना तो थोड़ा सा ये फूल गया है। तो चलिए अब फटाफट से हम पराठे बनाते हैं। तो डो को पहले हम रोल कर लेते हैं और अब इसकी हम लोई काटेंगे। तो नॉर्मल पराठे से इसकी जो लोई बनाएंगे ना वो थोड़ी सी हम बड़ी ही बनाएंगे। तो चलिए पहले इसकी हम एक लोई तैयार कर लेते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, लोई बनकर तैयार हो गई। अब इसे सूखे आटे में हमने कोट कर दिया है और अब इसे हम बेलेंगे। तो रोटी जितना पतला ही इसे हम बेलेंगे। तो चलिए फटाफट से पहले हम इसे बेल लेते हैं। और अगर ये डो आपके चकले पे या बेलन में चिपक रहा हो ना तो थोड़ा-थोड़ा सूखा आटा आप डस्ट करते जाइएगा। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, एक बड़ी सी रोटी बनकर तैयार हो गई। और ये देखिए, इसे हमने रोटी जितना पतला ही रखा है। अब जो हमने मक्खन वाला मसाला तैयार किया था वो एक चम्मच मसाला लेंगे और पूरी रोटी पर अच्छे से फैला देंगे। तो हाथों से ही इसे फैला देते हैं जिससे ये पूरी रोटी पर अच्छे से फैल जाएगा और बिल्कुल पतली पतली सी ही इसकी हम लेयर लगा रहे हैं। ये देखिए इस तरह से। तो पूरी रोटी पर इसे हमने अच्छे से फैला दिया है। और फ्रेंड्स, अगर आपके पास पहले से गुथा हुआ आटा रखा हो ना तो आप ये पराठे उससे भी बना सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, अच्छे से हमने इसे फैला दिया है और अब इसको हम दो दो इंच की दूरी पर कट कर लेते हैं। तो चलिए फटाफट से पहले इसे हम काट लेते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इसी तरह से पूरी रोटी को हम कट कर लेते हैं। तो एक रोटी के हमने चार पार्ट कर लिए हैं और अब इसे हम रोल करेंगे। तो ये देखिए, इस तरह से इसको हम रोल करते जाएंगे और अब इसको हम दूसरी स्टिप पे रख के रोल करेंगे। तो इस तरह से जब इसे रोल करेंगे ना तो हमारे पराठे में बहुत सारी लेयर्स बनेंगी। ये देखिए इस तरह से। तो सारी स्टिप को एक के ऊपर एक रखते हुए हम रोल कर लेंगे और जो रोल करेंगे ना वो थोड़ा सा टाइट ही करेंगे। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, सारी ही रोटी की स्ट्रिप को हमने रोल कर लिया है और ये देखिए एक लोई बनकर हमारी तैयार हो गई। और अब इसे हल्का सा प्रेस देते हुए हम वापस से इसकी लोई तैयार कर लेंगे। तो ये हमारी बहुत सारी परत वाली लोई बनकर तैयार हो गई और अब इसे हम बढ़ा लेंगे। तो उंगलियों पर हमने थोड़ा सा सूखा आटा लगा लिया है और इस तरह से इसे बढ़ा लेंगे। आप चाहें तो इसे बेलन से भी बेल सकते हैं। तो इस पर थोड़ा सा हमने सूखा आटा डस्ट कर दिया है और अब इसे हल्के हाथ से हम बेल लेते हैं। तो ज़्यादा पतला इसे हम नहीं कर रहे हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा पराठा बनकर तैयार हो गया। था ना इसे बनाना बिल्कुल आसान। तो इसको हम धीरे से उठा लेते हैं और ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हमारा पराठा बनकर तैयार हो गया। तो बिल्कुल इसी तरह से हम दूसरा पराठा भी बनाकर तैयार कर लेंगे। तो हमारे पराठे बनकर तैयार हो गए। तो चलिए अब इन्हें हम सेक लेते हैं। तो यहाँ पर हमने तवा गरम होने के लिए रख दिया था। गरम तवे पर पराठे को हम डाल देंगे और जब एक साइड से सिक जाएगा तो इसे हम पलट देंगे और अब इस पर हम तेल लगा देते हैं। तो आप इन पराठों को घी, मक्खन, तेल किसी में भी सेंक सकते हैं। और अब धीरे से इसे हम पलट देंगे और दूसरी साइड से भी पराठे पर तेल लगा लेते हैं। और अब इसे चारों साइड से हल्का हल्का सा दबाते हुए दोनों साइड से उलट पलट करते हुए बढ़िया क्रिस्पी होने तक सेंक लेंगे। तो गैस की फ्लेम आप मीडियम ही रखिएगा, मीडियम फ्लेम पर इन्हें सेकेगा तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी बनेंगे और इनकी लेयर्स बहुत अच्छे से खुल के आएंगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना बढ़िया हमारे पराठे पे कलर आया है। तो पलट कर भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए दूसरी साइड से भी पराठा बहुत अच्छे से सिका हुआ है और इसकी सारी लेयर्स खुल गई हैं। ये देखिए तो ये पराठा बनकर हमारा तैयार हो गया है और इसे हमने दो से तीन बार उलट पलट करते हुए सेंक लिया है। तो पराठा बनकर तैयार है। तो चलिए फटाफट से अब इसे हम निकाल लेंगे और दूसरा पराठा भी बिल्कुल इसी तरह से तैयार कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया हमारा पराठा लग रहा है। और ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारे पराठे बनकर तैयार हो गए। आप इसे अचार, चटनी, दही किसी के साथ भी खा सकते हैं। आज इन्हें हम दही के साथ सर्व कर रहे हैं और ये कितने क्रिस्पी बने हैं ये भी हम आपको दिखाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये देखिए, सुनिए आपने आवाज़। और अब हम आपको इसके लच्छे दिखाते हैं। ये देखिए कितने सारे लच्छे इस पराठे में बने हैं। आपके बच्चे अगर रोटी सब्जी खाना पसंद नहीं करते तो आप उन्हें लंच बॉक्स में ये बनाकर दे सकते हैं। आपके बच्चों को ये बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे। उम्मीद है आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो कैसी लगी आपको ये रेसिपी कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। और यदि रेसिपी अच्छी लगे तो उसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ऐसी ही नई रेसिपी के साथ नेक्स्ट वीडियो में हम आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.